Hello viewers, welcome in techno Bhaijaan YouTube channel. Viewers, ये हमारा बहुत ही ख़ास वीडियो है क्योंकि इसमें हम तीन Karaoke Mic देखने वाले हैं जो अलग अलग है और ये मार्केट में काफ़ी मशहूर है। तो सबसे पहले हम देखेंगे Q7, फिर Q9 और फिर उसके बाद WS858 hi fi speaker. ये तीन हमारे पास में अवेलेबल है। हम ये तीनों को देखेंगे और तीनों को कंपेयर करेंगे कि आपके लिए बेस्ट कौन सा रहेगा, क्योंकि मैंने देखा हूँ ये हिंदी में ये वीडियोस अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए मैंने तीनों को एक साथ मिलाकर एक वीडियो बनाने की कोशिश की है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो मेरा बहुत पसंद आएगा और आप इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको Karaoke Mic के सारे वीडियोस और अदर आप इस पर प्रिंटर सुधारना है, अगर आपको प्रिंटर टोनिंग करना है, उसकी रिफिलिंग करना है, अगर आपको ज़ेरॉक्स मशीन सुधारना है, कंप्यूटर के प्रॉब्लम्स है, मोबाइल के प्रॉब्लम्स है, तो सारी चीज़ें आपको इसी चैनल के ऊपर सब मिल जाएंगी। अनबॉक्सिंग मिल जाएंगी, जो छोटे छोटे प्रोडक्ट्स नए आ रहे हैं टेक्नोलॉजी के, वो सभी आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये वीडियो। तो सबसे पहले मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ। ये है हमारे पास Q7। तो Q7, इसके साथ में आपको दो केबल मिल जाएंगे, सभी के साथ में दो केबल आपको और यूज़र मैनुअल आपको इसके मिल जाएगा। दूसरा हमारे पास Mic है वो है Q9, इसके साथ में भी आपको यूज़र मैनुअल और केबल मिल जाएगा। तीसरा Mic जो हमारे पास है वो है WS858। ये थोड़ा डिफरेंट है दोनों से क्योंकि ये एक ही कंपनी के, ये अलग कंपनी का मॉडल है। तो ये हमारे पास में है। इसके साथ में भी आपको यूज़र मैनुअल और इसके केबल वगैरह आपको इसके नीचे साइड में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये है तीन Karaoke Mic अलग अलग। सबसे पहले हम इनके कॉमन फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं कि भाई तीनों में कॉमन चीज़ें क्या है, उसके बाद इसमें डिफरेंट क्या है, आपको कौन सा लेना चाहिए। मैं आपको इसकी सजेस्ट करूंगा कि आप कौन सा इसमें से लें। तो सबसे पहले इसके तीनों के साथ में आपको ऐसे दो केबल मिल जाते हैं। एक केबल ये चार्जिंग के लिए है और ये केबल आप अगर वॉइस रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं आपके मोबाइल में तो आप इसके ज़रिए से उसको वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बात की जाए तीनों की, कंपेयर करें हम कि तीनों में फंक्शन सेम क्या है, तो देखें तो सभी के सभी ब्लूटूथ डिवाइस है। उसके बाद सभी के अंदर आपको इकोसिस्टम मिल जाता है, सभी के अंदर आपको ट्रेबल, बेस, वॉल्यूम ऊपर नीचे करना है, म्यूज़िक का फंक्शन है, इको इसमें दिया गया है और सभी में आप फ़ोन रिसीव कर सकते हैं। सभी को आप आपके मोबाइल के ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी सिर्फ चेंज ये है कि इनका हार्डवेयर चेंज है। ये इसका जो बॉक्स है थोड़ा बड़ा है, Q9 का बॉक्स थोड़ा छोटा है, Q9 ज़्यादा क्यूट लगता है इसके मुकाबले में, ये ज़्यादा बड़ा लग रहा है। लेकिन ब्लैक कलर जो है ये प्रोफेशनल कलर है। अगर आप यूट्यूबर्स हैं तो आप ये यूज़ कीजिए, ताकि आप अगर रोड पर भी निकले और लोगों से इंटरव्यू ले तो लोगों को कुछ अजीब ना लगे। तो यहाँ पर दिए गए हैं, दोनों में देखें तो इसमें सारे फंक्शन सामने दिए गए हैं। इसके जो फंक्शंस दिए हुए हैं वो सामने और ऊपर साइड में दिए गए हैं। अगर इनकी बात करें तो नीचे चार्जिंग दी गई है और USB port ये साइड में दिया गया है। ये Q7 है। Q9 के अंदर ये सिर्फ चार्जिंग यहाँ पर दी गई है और USB port यहाँ पर दिया गया है। और तीनों के अंदर जो है तो कंडेंसर Mic है, जिससे आप आपकी आवाज़ रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप यूट्यूबर्स है अगर तो आप इसको कंप्यूटर पे भी आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तीसरा ये देखिए, इसके सारे फंक्शन यहाँ दिए गए, लेकिन इसकी ख़ास बात यह है कि ये दोनों के मुकाबले में इसके ज़्यादा फंक्शन इसमें है। जी हाँ, अगर आपको ज़्यादा फंक्शंस चाहिए, ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल करने के लिए चाहिए तो ये बेस्ट रहेगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा फंक्शन इसमें है। तो देखिए इसमें फंक्शन क्या क्या है। तो सबसे पहले आपको वॉइस अप डाउन मिल जाता है इसके अंदर। इसके बाद आप इसको स्कैन कर सकते हैं, आपकी वॉइस रिकॉर्डिंग इसमें कर सकते हैं, वॉल्यूम ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, रिमिक्स है और वॉल्यूम की है। सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें FM radio है, ये दोनों में नहीं है। इसमें FM radio है, इसमें नहीं है। इसके अंदर अगर नीचे स्लॉट की बात की जाए तो आप इसमें डायरेक्ट मेमोरी कार्ड आपका यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। ये दोनों में आप डायरेक्ट मेमोरी कार्ड अटैच नहीं कर सकते, आप पेन ड्राइव के थ्रू इसमें लगा सकते हैं। यहाँ पर देखें तो चार्जिंग स्लॉट दिया गया है, USB slot दिया गया है, लेकिन ज़्यादा इसमें देखें हम तो इसमें आप माइक्रोफोन अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसमें माइक्रोफोन लगा सकते हैं और जो भी आपने ब्लूटूथ से कनेक्ट किया है वो आप इसको आपके मोबाइल पर से डायरेक्ट इसमें सुन सकते हैं या वॉइस रिकॉर्डिंग आप इससे कर सकते हैं। इनमें ये दोनों में ये फंक्शन आपको नहीं मिलेंगे। तो ये एक एक्स्ट्रा चीज़, दो चीज़ें एक्स्ट्रा इसके अंदर है। दिखने की खूबसूरती की बात करें तो ये दोनों से बेहतर मेरे ख्याल से अगर देखा जाए तो ये दो जो है तो इसमें से ये पीस मुझको पसंद नहीं है, ये दोनों अच्छे हैं। अगर आप कोई फंक्शन पार्टी के अंदर अगर यूज़ करना चाहते हैं तो आप ये यूज़ करिए, और अगर आप प्रोफेशनली यूज़ करना चाहते हैं तो आप ये यूज़ करिए, क्योंकि दोनों की डिज़ाइन बहुत ही अच्छी है। दोनों का मटेरियल की बात की जाए तो सभी एल्यूमिनियम से बने हुए हैं। इसके अंदर जो है तो बेस दिया हुआ है, उसके बाद एल्यूमिनियम है। बैटरी बैकअप की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा बैटरी बैकअप आपको मिलेगा ये दोनों में। इसका बैटरी बैकअप कम है, जी हाँ, ये इसमें एक डिमेरिट है इसका। ये दिखने में तो बहुत खूबसूरत है, ऊपर इसके बटन दिया गया ऑन ऑफ का, दिखने में खूबसूरत है, लेकिन इसकी बैटरी बैकअप कम है। इसकी बैटरी बैकअप जो है वो 1800 mAh है, यानी 1800 mAh इसकी बैटरी है, यानी आपको तकरीबन 4 से 5 घंटे आपको बैकअप देगा। ये दोनों की जो बैटरी है वो है 2600 mAh, यानी 2600 mAh, यानी ये आपको इससे 2 से 3 घंटे ज़्यादा तक के ये चलेंगे। वॉइस की बात की जाए तो लाउड वॉइस अगर देखें हम, तो मैंने जो इसमें देखा हूँ तो Q9 का वॉइस जो है मुझे इसका लाउड मिला है। इसमें 2 स्पीकर है, तो दूसरे जो है उसमें भी इसमें भी 2 स्पीकर है, इसमें भी 2 स्पीकर है। तो Q7 अगर आप तीनों में से कोई ख़रीदना चाहते हैं तो आप Q7 को तो एकदम यहाँ से लिस्ट से निकाल ही दीजिए। अब हम सिर्फ इसमें बात करें कि आपके दोनों में से कौन सा ठीक रहेगा। तो बैटरी बैकअप में ये ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादा फंक्शन की बात की जाए, अगर इसमें आप मेमोरी कार्ड वगैरह लगाना चाहते हैं तो ये अच्छा है, लेकिन आप इसमें मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। अगर आपके पास USB cable है तो आप यहाँ से उसको डायरेक्ट इस पर कनेक्ट कर सकते हैं। वॉइस लाउड में तो Q9 अच्छा है, और अगर आपको थोड़ी कम वॉइस भी चलती है लेकिन आपको फंक्शंस ज़्यादा चाहिए, डायरेक्ट मेमोरी कार्ड लगाना है, आपको हेडफोन यूज़ करना है, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तीनों के अंदर जो ब्लूटूथ दिया गया है 4.1 दिया गया है, जो आपको काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी आपकी मोबाइल से इसको मिलती है। किसी भी मोबाइल के ऊपर आप इनको अटैच कर सकते हैं। इसके ऊपर दो अलग अलग दिए गए हैं कि एंड्रॉयड से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, विंडोज़ फ़ोन से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें ऑप्शन ही दिया हुआ है, ये भी दोनों के ऊपर वर्क करता है। तो मेरी राय यह है, अगर आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए, आपको बैटरी बैकअप कम भी चले तो ये लेना चाहिए, और अगर आपको बैटरी बैकअप ज़्यादा चाहिए तो आपको फिर Q9 लेना चाहिए। लेकिन ज़्यादातर देखा जाए तो इसकी तरफ ज़्यादा लोग जाएंगे क्योंकि इसमें ऑप्शन ज़्यादा मिलते हैं। थोड़ी बैटरी बैकअप कम भी रहा तो लोग एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि इसमें मेमोरी कार्ड है, इसमें हेडफोन वो लगा सकते हैं, और इसका शेप भी जो है तो थोड़ा डिफरेंट है, एकदम गोल है। तो आपकी मर्ज़ी, आप जो चाहे दोनों में से ले लें। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप इसको काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो इसी तरीके से आप techno bhai jaan को सपोर्ट करते रहिए, यहाँ पर विज़िट करते रहिए, और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आप जब ये ख़रीदेंगे तो हमारी ज़रूर याद करेंगे। So thank you for watching this video, thank you.